रात्रिर्गमिष्यति भविष्यति सुप्रभातम भास्वानुदेश्यति हसिष्यति पंकजश्री इत्थं विचंतयति कोशगते द्विरेफे हा हंत हंत नलिनीम गज उज्जहार। आप फूल में बंद एक भंवर की तरह हो, सोच रहे हो अभी सुबह हो गई है, इधर उड़ूंगा घूमूंगा, किसी ने फूल ही तोड़ लिया। महामारी खत्म हो गई थी, जिंदगी के मजे ले रहे थे, तो ये H3N2 लेके आए। H3N2 मामूली फ्लू है, ओमिक्रॉन की तरह। बहुत सारे लोगों को इसके खिलाफ ऑलरेडी प्रतिकार शक्ति है। सीरियस गंभीर बीमारी होने की संभावना बहुत कम लोगों में है और वो भी संभावना बहुत कम है। इसका टीका वैक्सीन ऑलरेडी मौजूद है, अभी लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसकी दवा ऑलरेडी मौजूद है, बहुत सस्ती है, मुंह से खा सकते हैं, अपने घर पे खा सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों को अस्पताल जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका स्टॉक इंडिया में काफ़ी है, सस्ता है, छः कंपनियां बनाते हैं। इसका कोई पैंडेमिक वैंडेमिक आने वाला नहीं है। कह दिया ना, बस कह दिया। वैसे ना करोड़ों वायरस करोड़ों साल से चलते आ रहे हैं। वो वायरस बेचारे बेलापुर स्टेशन पे सामान उठाते हैं और हम लोग रामगढ़ पे टांगा चलाते हैं, एक दूसरे का कोई वास्ता नहीं है। लेकिन ये पैंडेमिक के बाद हमको ही आदत हो गई है कि हम लोग ही वायरस का तलाश करते हुए घूमते रहते हैं कि ये हमको डरने का है, कोई थोड़ा वायरस दिखाओ। ये क्या है फ्लू वायरस? देखो, वायरस के दो बड़े टाइप होते हैं, डीएनए और आरएनए। डीएनए बोला तो होता है डबल स्टैंडर्ड, मतलब वो थ्री इडियट्स मूवी था ना, उसमें चतुर था वैसा, वो एकदम स्टेबल डबल स्टैंडर्ड, उसको फर्क नहीं पड़ता क्या क्या उसको सीखने को मिल रहा है। उसको डिग्री चाहिए, मार्क चाहिए, अच्छी नौकरी चाहिए, ना वो नौकरी को छोड़ेगा ना बीबी को छोड़ेगा, एकदम स्टेबल, बदलेगा नहीं डीएनए। आरएनए वायरस घोड़े की तरह है, या तो चतुर या तो घोड़ा। ये घोड़ा इधर दौड़ेगा उधर दौड़ेगा, परसों धन्नो बनेगा, बाद में कहेगा मैं घोड़ा है ही नहीं, मैं गधा हूँ, मेरे को कोविड कमेटी पे जाने का है। एकदम बदलता है कोविड वायरस की तरह। कोविड आरएनए वायरस है, फ्लू वायरस भी आरएनए वायरस है। फ्लू के तीन टाइप होते हैं, ए बी सी। फ्लू इतना बदलता है, ए सबसे कॉमन है, इतना बदलता है कि हर साल अमेरिका इसके खिलाफ नए वैक्सीन बनाता है, उसको एंटीजेनिक शिफ्ट और ड्रिफ्ट बोलते हैं। तो ये एच वन एच एन का क्या लफड़ा है, उसके ऊपर टारगेट होते हैं एच हीमाग्लूटिनिन, एन न्यूरामिडिनेज, ये ऐसे दो प्रोटीन होते हैं। ये जो ज़्यादातर नॉर्मल वायरस फ्लू के होते हैं ए के, उसमें एच के तीन टाइप होते हैं, एच वन टू थ्री, और एन के दो होते हैं, एन वन और टू। लेकिन अगर हम एवियन फ्लू में गए तो एच के टाइप होते हैं वन टू सिक्सटीन और एन के होते हैं N one two nine. Media का तो मजा है यार, शकुनी की तरह बैठ गए, आज एच ये डाला एन ये डाला, लोगों को बोलो धर्मराज आप घबराओ अभी, ऐसा मजा रोज कुछ एच एन नया लेके आने का। लेकिन ये जो इन्फ्लुएंजा ए जो कॉमन है उसमें H three H three N two का अभी चल रहा है। ये बहुत बदलता है वायरस, लेकिन क्या है ना, हमको, हम उसे पहले ही जूझ चुके हैं। तो पहले भी ऐसा वायरस आता था लेकिन हम लोग उसको हेडलाइन में नहीं डालते थे। तो अभी उसके लिए क्या करना चाहिए? देखो, कोविड के खिलाफ बच्चों को अच्छा प्रोटेक्शन था। यहाँ फ्लू में ये जो इन्फ्लुएंजा ए होता है इसमें बच्चों को कम प्रोटेक्शन रहता है। मतलब दो साल के जो नीचे बच्चे हैं वो हाई रिस्क है, 65 के ऊपर जो बुजुर्ग है, 65, 70, 80 के ऊपर जो बुजुर्ग है वो थोड़े हाई रिस्क है। जो आ, जिनको बच्चा होने वाला है और या दो हफ्ते पहले जिनको बच्चा हुआ है वो लोग हाई रिस्क है, ये लोग हाई रिस्क है। तो अगर ये पहले ऐसा होता था तो हमको हमारे समझ में क्यों नहीं आता था? इसलिए समझ में नहीं आता था कि पहले हम उसे अच्छी तरह से जूझते थे। जो बच्चे पैंडेमिक में पैदा हुए या जिन बच्चों की उम्र एक या दो थी जब पैंडेमिक चालू हुआ, वो बच्चे ज़्यादातर घर पे ही बैठे हैं, उन्होंने दुनिया देखी नहीं है। तो उनकी जो वायरस के साथ लड़ने की जो प्रतिकार शक्ति है वो बहुत कम है, और वो बहुत कम है इसके वजह से वो बच्चों को जल्दी हो रहा है, और बच्चों को पकड़ रहा है तो बच्चे घर में आके बुजुर्गों को दे रहे हैं। बुजुर्गों की भी प्रतिकार शक्ति थोड़ी कम है, लेकिन है प्रतिकार शक्ति, तो बहुत ही कम लोग अस्पताल में पहुंचेंगे। तो उसके लक्षण क्या है? कोविड जैसे ही लक्षण है, उसको बुखार आता है और उसका बुखार ना ऐसा एक आपको टाइम याद होता है। कोविड में बोलते हैं सैटरडे से बुखार आ रहा है, इसमें आप बोलो सैटरडे दो बज के बीस मिनट से बुखार आ रहा है, इतना याद होता है, इतना बुखार आता है, खांसी आती है लेकिन बलगम नहीं आता। बच्चों में थोड़ा पेट में हो सकता है, बुजुर्गों में इतना नहीं होता। और वो जैसा कोविड में क्या होता था कि आपको लक्षण आने के पहले आप लोगों को दे सकते थे, इसमें भी ऐसा हो सकता है जिन लोगों की इम्यूनिटी अच्छी है वो दूसरे को दे सकते। लेकिन देखो, महामारी सौ साल में एक बार आती है, तो किसी भी वायरस को महामारी बनने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें होना उसके साथ ज़रूरी है। ये ऐसा एच वन एन वन के साथ, मतलब H3N2 के साथ नहीं है। तो अभी टीके की बात है, तो टीका अमेरिका हर साल लेता है। मैं भारत में टीका कैसा बनाया है, ये अभी जो स्ट्रेन है उसके खिलाफ बनाया है कि नहीं पता नहीं। मैं अभी टीका नहीं रेकमेंड करूंगा। क्यों?
क्योंकि अभी भारत के लोग इतने पक चुके हैं ना, ये कोविड वैक्सीन और उसके ऊपर सब सोशल मीडिया पे जो बवाल चल रहा है, अभी उनको फ्लू का टीका डाल दिया तो लोग बोले अभी क्या कितने वायरस है, कितने के टीके लेने पड़ेंगे, फिर वापस झगड़ा करेंगे, टीका कोई एनीवे लेगा नहीं, और फिर ये झगड़े में जो बच्चों का वैक्सीनेशन है वो बंद हो जाएगा और पंद्रह बीस साल में तबाही मच जाएगी। इसलिए अभी मैं फ्लू वैक्सीन के बारे में कुछ बोलूँगा नहीं। अमेरिका में हम लेते हैं, जिनको लेना चाहते हैं ले लो, सिर्फ ये श्योर कर लो कि ये जो स्ट्रेन चल रहा है उसके खिलाफ वो टीका बनाया। जो दवाई है ऑस्टेलेमविर, और दूसरी भी एक है, बहुत अच्छी चलती है, एकदम सस्ती है, मुंह से खा सकते हैं, लेकिन 48 घंटे में लेनी चाहिए अगर उसका इफेक्ट है तो। तो फिर टेस्ट का रिजल्ट आना चाहिए, किसी का टेस्ट करेगा, अरे इतना ज़्यादा टेस्टिंग वेस्टिंग का ज़रूरत नहीं। अमेरिका में हम क्या करते हैं, अभी भी थोड़ा कोविड है ना, और कोविड है तो हम लोग पैक्सलोविड देते हैं, फ्लू है तो ऑस्टेलेमविर देते हैं। तो एक ही बार नली डालते हैं नाक में, एक नाक में एक छोटी सी नली डाल दे और दो मिनट में रिजल्ट आता है। इन्फ्लुएंजा ए देखते हैं, बी देखते हैं, रेस्पिरेटरी वायरस देखते हैं, कोविड देखते हैं, सब एक ही इसमें हो जाए। अपने इधर बहुत जगह पे ऐसा नहीं होता, नाक में एक नली डालेंगे फ्लू के लिए, दूसरी में कोविड के लिए, फिर दोनों को आधार कार्ड डाल के वो नलियों को लिंक करेंगे, पाँच छः नलियाँ डालते रहेंगे। ये टेस्टिंग का कुछ मतलब नहीं है क्योंकि हमारे पास पैक्सलोविड नहीं है, कोविड वैसा ही मामूली है, कोविड का अभी ट्रीटमेंट करने का ज़रूरत नहीं है। सिर्फ उन लोगों का टेस्टिंग करो जो बहुत ही हाई रिस्क है, मतलब जिनकी उम्र बहुत ज़्यादा है या बहुत कम है, जिनको इसका न्यूमोनिया हो सकता है, उनको थोड़ा, उनको तकलीफ है थोड़ी, इसलिए उनको हम जल्दी से जल्दी अगर ऑस्टेलेमविर दे सके, मुंह से खाने वाली दवा, तो ठीक है। और वो भी क्या है ना, अगर कोई हाई रिस्क है और वो किसी फ्लू पेशेंट के संपर्क में आया तो उसको फ्लू होने के पहले भी वो दवा खा सकता है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत कम है, उसका डोज थोड़ा एडजस्ट करना पड़ता है बच्चों में और जिनको किडनी की बीमारी है। तो हम इससे सावधानी क्या ले लें? अभी हम लोग के सावधानी ले लो, उनको ना अपना त्योहारों से इतनी नफरत है ना, ना उनको मिल मिलना जुलना पसंद है, ना उनको कुछ पसंद है। वो कहेंगे नहीं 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 अभी आप सब प्रिकॉशन ले लो। देखो मास्क है वो ओमिक्रॉन के खिलाफ तो चलते नहीं है, फ्लू के खिलाफ चल सकते हैं, लेकिन कितने लोग मास्क ना, वो भी पक चुके हैं लोग, अभी मास्क कुछ डालने वाले नहीं है। तो मानो दिल्ली में आप दोपहर को चल रहे हैं, सड़क एकदम गर्म है और लाइक चल नहीं सकते, तो लोगों ने जूते नहीं पहने, तो हम लोग कहेंगे सड़क कवर करेंगे, पूरा उस पर चमड़ी लेदर डाल के सड़क कवर करेंगे। फिर डॉक्टर अभी कहते हैं अरे सड़क को क्यों कवर कर रहे हैं, जो लोग सड़क पे दोपहर को नंगे पाँव चलना चाहते हैं सिर्फ उनको जूता पहना दो ना। सिर्फ जो लोग हाई रिस्क है, सिर्फ जो लोग हाई रिस्क है उनके ऊपर फोकस करो। अगर उनको मास्क डालना है तो डालो, उनको ऑस्टेलेमिविर जितना जल्दी दे सके उतना दे दो तो मजा आएगा। तो अभी क्या करें, अभी मैं क्या कहता हूँ, महामारी ने हमको क्या सिखाया, वो दोस्ती तो खैर नसीब दुश्मना हुई, वो छोटी छोटी रंजिशों का लुत्फ लुत्फ भी चला गया। वो ज़िंदगी में कितने छोटे छोटे मज़े आते हैं, मंडी में जाना, दोस्तों को गाली देना, इधर झगड़ा करना, कितने मज़े हैं। तो अभी सब मज़े ले रहे, वैसे ही आराम से लेते रहे, ज़िंदगी जीते रहे। बाकी कुछ इसका टेंशन मत लो, इसका कुछ होने वाला नहीं है। हमको आदत हो गई है सब इसका मचाने की, चुप चुप छोड़ दो उसे। लेकिन मैं एक चीज़ आपको पहले ही कह देता हूँ कि अभी आपको चल रहा है, सब मस्त चल रहा है, आप है अनारकली के बापू, हाँ, और अकबर के साथ रिश्ता लेके गए, उसने बोला हो गया चलो अभी अभी ज़माना बदल गया है, वोट्स मिलेंगे, अनारकली के साथ शादी की तो सब होने वाला है, आप मज़े में हो। अगर सलीम को होश आया तो वो तुम्हें मरने नहीं देगा, लेकिन हम अनारकली तुम्हें जीने नहीं देंगे। तीन हफ्ते के बाद और एक न्यू आए न्यूज़ आएगी एवियन फ्लू की, एच नाइन की आएगी, देखो लिख के ले लो, तीन साढ़े तीन हफ्ते में आएगी कि पचास फीसद लोग मरते हैं। अरे मरने दो, जिस फ्लू में इतने ज़्यादा लोग, जितना हाई मॉर्टेलिटी होती है वो दूसरे लोगों को दे नहीं पाते। ये महामारियाँ सौ साल में सिर्फ एक बार आती है, हमारा हो गया अभी, अभी मजे करो यार। डॉक्टर रवि गोडसे।